Welcome to class number 36। Number system की पिछली क्लास में हम देख चुके हैं क्लासिफिकेशन ऑफ नंबर और बेस conversion को। तो इतने सारे टॉपिक्स में से क्लासिफिकेशन ऑफ नंबर्स और बेस conversion, ये दो टॉपिक हम कर चुके हैं। आज जो हमें देखना है वो है recurring digits को। अब recurring digits पर आने से पहले कुछ बेसिक बात है जो मैं आपसे करना चाहता हूँ। अगर हम decimal number system की बात करें तो वहाँ पर अगर मैं कोई नंबर लिखूं एन, इस नंबर को हम दो पार्ट में बांट सकते हैं। पहला पार्ट होगा इसका इंटीजर वाला पार्ट, इसे मैं लिख देता हूं आई एन टी से, और दूसरा पार्ट हमारा होगा डेसिमल वाला पार्ट, तो उसे मैं लिख देता हूं डी ई सी से। तो नंबर्स को हम इंटीजर प्लस डेसिमल वाला पार्ट, इस तरह से हम उसे दो भागों में बांट सकते हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे अगर हम टू पॉइंट टू फाइव को ले लें, नंबर है हमारा टू पॉइंट टू फाइव। अब इसमें अगर मैं इंटीजर वाले पार्ट की बात करूं तो वो है डेसिमल के पहले वाला टू, ये हुआ इंटीजर पार्ट, और इसमें डेसिमल पार्ट कौन सा है पॉइंट टू फाइव, तो डेसिमल का पार्ट हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट टू फाइव। ये तो हुई बहुत बेसिक सी बात, लेकिन इसमें जब हम प्लस माइनस करते हैं या फिर खासकर जब नेगेटिव साइन इन्वॉल्व होती है तब हम वहां पर गड़बड़ करना शुरू कर देते हैं। जैसे अगर मैं आपसे कहूं, एक हम नंबर ले लेते हैं सिंपल सा टू पॉइंट वन, तो नंबर है हमारा टू पॉइंट वन। अगर मैं इसे बांटना चाहूं इंटीजर और डेसिमल के पार्ट में, तब तो आप सिंपली यहां पे कह देंगे कि इंटीजर वाला पार्ट टू है और डेसिमल वाला पार्ट ज़ीरो पॉइंट वन है। अब अगर मैं आपसे कहूं, ये हुई पहली बात। अब अगर मैं दूसरे केस की बात करूं और यहां पर मैं लिखूं माइनस ऑफ टू पॉइंट वन, तो जरा अब मुझे बताइए कि इसे आप इंटीजर और डेसिमल वाले पार्ट में किस तरह से बांटेंगे। तो अगर आप कह रहे हैं कि इसे हम लिख सकते हैं minus of two plus zero point one, तो ये आंसर जो है वो हो जाएगा आपका गलत, क्योंकि जब आप जो आपने निकाला है इसे ही अगर आप वापस सॉल्व करके देखें तो माइनस टू में अगर आप पॉइंट वन ऐड करेंगे तो वो आपको देगा माइनस ऑफ वन पॉइंट नाइन, जबकि नंबर होना क्या चाहिए था आपका माइनस ऑफ टू पॉइंट वन। तो यहाँ पर गलती कहाँ पर हो रही है? यहाँ पर आपसे गलती हो रही है कि आप इस नंबर को इंटीजर और डेसिमल पार्ट में सही से नहीं बांट पा रहे हैं। अब मैं इसका सही चीज करके बताता हूँ। इसी के नीचे हम लिखते जाते हैं ताकि आपको कंपेयर में कंपेयर करने में आसानी हो। माइनस ऑफ टू पॉइंट वन है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्या लिखूंगा, अगर इस माइनस को हम देखें तो माइनस साइन मैं बाहर ले लूँ और ब्रैकेट में लिखूं तो वो हो जाएगा टू प्लस ज़ीरो पॉइंट वन।
इसी तरह से होगा। अब इसे अगर मैं माइनस साइन को अंदर दोनों में मल्टीप्लाई कर दूँ तो वो हो जाएगा minus of two minus zero point one, ये होगा। अब आप देखिए आपने पहले क्या निकाला था जबकि एक्चुअली क्या आना चाहिए। अब जब इसे हम सॉल्व करते हैं तो एक चीज़ और देखते हैं। अब सॉल्व नहीं करना है, हम यहाँ पर ये निकाल रहे थे कि डेसिमल पार्ट क्या होगा और इंटीजर वाला पार्ट क्या होगा। तो अगर आप देखें तो डेसिमल पार्ट हमें देखने में लग रहा है कि माइनस टू हो जाएगा इंटीजर वाला पार्ट, और डेसिमल वाला पार्ट हो जाएगा हमारा माइनस ऑफ पॉइंट वन। लेकिन ऐसा नहीं होता है। क्यों नहीं होता? क्योंकि ये जो दो चीज़ों में हम इस इन्हें बांटते हैं इनके कुछ अलग अपनी कंडीशंस होती हैं। जैसे अगर हम इंटीजर की बात करें तो ये इंटीजर माइनस से लेके प्लस तक कोई भी डिजिट ले सकता है, कोई भी नंबर ले सकता है, इसकी कोई लिमिट नहीं है। लेकिन अगर हम इस डेसिमल वाले पार्ट की बात करें तो यहाँ पे कुछ कंडीशन चलती हैं। ये जो डेसिमल वाला पार्ट है, अगर इसे मैं डी से करस्पॉन्ड करूँ तो ये हमेशा बड़ा होगा या बराबर होगा ज़ीरो के और छोटा होगा हमेशा वन के। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये आपको ध्यान रखना है कि जब भी हम डेसिमल वाला पार्ट लिखते हैं तो उसे हम नेगेटिव टर्म्स में नहीं लिखते हैं। प्लस जो डेसिमल है वो या तो ज़ीरो के बराबर होगा, जैसे 2.0 में डेसिमल पार्ट आपका ज़ीरो हो जाएगा, या ज़ीरो से बड़ा और वन से छोटा होना चाहिए। जैसे यहाँ पे 2.25, तो ये जो 2.25 है ये वन से कम है, तो जो भी डेसिमल पार्ट रहेगा वो हमें रखना होता है ज़ीरो से वन के बीच में। तो यहाँ पे नेगेटिव आने का तो सवाल ही नहीं उठता, इसलिए ये जो माइनस वन है ये हो जाता है हमारा गलत, कि हम डेसिमल को ये नहीं कह सकते कि यहाँ पे इंटीजर पार्ट माइनस टू है मेरा और डेसिमल पार्ट मेरा माइनस ऑफ पॉइंट वन है। डेसिमल तो हमें पॉजिटिव नोटेशन में ही लिखना पड़ता है। तो इस, इस डेसिमल को हम पॉजिटिव नोटेशन में अब कैसे लिखें, इसे हम लिख सकते हैं टू से अगर मैं इसे कैरी दे दूं तो ये पार्ट हो जाएगा पॉजिटिव, तो अगर माइनस टू से हम और एक निकाल दें तो वो बन जाएगा माइनस थ्री। एक इसके पास जाएगा तो वन में जब हम पॉइंट वन को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो वो हमें देगा ज़ीरो पॉइंट नाइन। अब ये हमारा सही हो गया। तो इंटीजर पार्ट जो है वो होगा माइनस थ्री और जो डेसिमल वाला पार्ट है वो होगा ज़ीरो पॉइंट नाइन। तो ये दो चीज़ों को आपको देखना है। तो ये बेसिक चीज़ थी जो आपको पता होनी चाहिए। तो माइनस में जब भी हम डेसिमल में काम करते हैं तो वहाँ पर हम इस तरह से गड़बड़ कर बैठते हैं, तो वो आपको अब नहीं करना है। हम यहाँ पे निकाल रहे थे कि कोई भी नंबर है उसको हम इंटीजर और डेसिमल दो चीज़ों में किस तरह से बांटते हैं। दूसरा हमने देखा डेसिमल को हमें ज़ीरो और वन के बीच में रखना होता है तो वो हमेशा पॉजिटिव रहेगा, लेकिन यहाँ पर डेसिमल वाला पार्ट हमारा आ रहा था नेगेटिव, तो उसे पॉजिटिव बनाने के लिए हम इंटीजर से एक कैरी ले लेते हैं, तो हमारा इंटीजर अब बन जाएगा माइनस थ्री और जो डेसिमल वाला पार्ट है वो हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट नाइन। इसे आप सॉल्व करेंगे तो आपको माइनस टू पॉइंट वन ही मिलेगा। अब करते हैं तीसरी बात।
अगर नंबर है 2.1 बार तो इसका क्या मतलब होता है? तो ये होता है हमारा रिकरिंग। डेसिमल वाले पोर्शन में जब भी ऊपर बार लगा हो तो वो देता है हमें रिकरिंग। तो इसका मतलब होगा 2.11111 इस तरह से ये चलता जाएगा, रिकर करता जाएगा। चौथा, अगर लिखा हो 2.1 अगेन, लेकिन अब की बार बार लगा हो 2 के ऊपर, तो इसका क्या मतलब है? तो इन दो चीज़ों में अगेन आपको ध्यान देना है। अगर डेसिमल वाला पार्ट जो है उस पर बार लगा होता है तो ही वो चीज़ रिकर करती है, मतलब रिपीट करती है। जैसे वन के ऊपर बार था तो वन यहाँ पे इन्फाइनाइटली रिपीट होता जाएगा। लेकिन अगर 2.1 में 2 के ऊपर बार लगा हुआ है तो इसका कई मतलब नहीं कि ये हमारा रिकरिंग नंबर हो गया। 2 के ऊपर बार होने का मतलब ये नहीं है कि 2 को हमें रिपीट करना है। रिकरिंग तभी होगा जब डेसिमल वाले पार्ट में बार लगा हो। अगर इंटीजर वाले पार्ट में बार लगा हो तो उसका मतलब होता है कि जो इंटीजर है सिर्फ वो नेगेटिव है, जो हमारा डेसिमल वाला पार्ट है वो अभी भी पॉजिटिव है। इसे हम लिखेंगे टू के ऊपर बार है, इंटीजर के ऊपर बार है, तो मतलब माइनस टू ये इंटीजर का पार्ट हो जाएगा, और पॉइंट वन ये हमारा एज इट इज डेसिमल का पार्ट रहेगा। तो इसे अगर हम सॉल्व करें तो ये हमें देगा माइनस ऑफ वन पॉइंट नाइन। ये अब सही है। तो ये लिखने की नोटेशंस हैं, ये सब आपको पता होनी चाहिए, इनमें आप गड़बड़ ना कर रहे हो, ये आप देखिएगा। यहाँ पर जो हमने लिखा था वो गलत था, लेकिन यहाँ पे जो हमने लिखा है ये सही है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे माइनस जो है वो बाहर था, पूरे ब्रैकेट के बाहर था, इसलिए हमें अंदर भी माइनस लेके डेसिमल वाला पार्ट हमारा नेगेटिव हो जा रहा था, तो उसे हमें पॉजिटिव में कन्वर्ट करना पड़ रहा था। लेकिन यहाँ पे वो केस नहीं है। जब इंटीजर वाले पार्ट के ऊपर बार लगा होता है तो उसका मतलब है सिर्फ वो इंटीजर वाला पार्ट नेगेटिव है, बाकी जो डेसिमल है वो तो पॉजिटिव ही है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा माइनस ऑफ वन पॉइंट नाइन। तो ये कुछ बेसिक सी बातें हैं जो कि आपको पता होनी चाहिए डेसिमल Number System में। अब हम चलते हैं अपने रिकरिंग वाले पार्ट में। तो सबसे बेसिक क्वेश्चंस आते हैं हमारे जब हमें कन्वर्ट करना होता है रिकरिंग को पी बाय क्यू फॉर्म में। अब यहाँ पे एक चीज और हम समझ लेते हैं, रैशनल और इररेशनल नंबर ये हमने देखे थे, तो रिकरिंग कहाँ पर आता है? अगर मैं रैशनल नंबर की बात करूं, अगर हम लिखें रैशनल नंबर, तो रैशनल नंबर या तो टर्मिनेट होंगे या फिर रिकरिंग करेंगे, रिकर करेंगे। तो यहां पर हम लिखेंगे और, फिर यहां पे लिखते हैं हम रिकरिंग। तो रैशनल नंबर वो होते हैं जो या तो टर्मिनेट कर जाते हैं या फिर रिकर करते हैं। अब अगर हम इर्रेशनल नंबर की बात करें, इर्रेशनल नंबर, तो उनके केस में क्या होता है, ना तो वो टर्मिनेट करते हैं तो उन्हें हम लिखेंगे नॉन टर्मिनेटिंग एंड क्या वो रिपीट करते हैं, तो वो रिपीट नहीं करते हैं। नॉन रिकरिंग लिख लीजिए या नॉन रिपीटिंग, जैसा भी आपको कंफर्टेबल लगे। हम यहाँ पे लिख लेते हैं नॉन रिकरिंग, एक जैसा हमारे सारे वर्ड हो जाएंगे, नॉन रिकरिंग। तो ये दो चीज़ें हैं, रैशनल नंबर और इर्रेशनल नंबर। ये तो हम अपनी क्लासिफिकेशन में देख चुके हैं, तो इसमें प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। रैशनल नंबर वो होते हैं जो या तो टर्मिनेट कर जाते हैं या फिर रिकर करने लगते हैं, या फिर और इर्रेशनल नंबर क्या होते हैं जो टर्मिनेट भी नहीं होते हैं और रिकर भी नहीं करते हैं। अभी जो भी conversion होता है ये सारा होता है हमारे रैशनल नंबर्स पर, उन्हें ही हम पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं, इर्रेशनल को तो हम लिख नहीं सकते। तो जो भी हम करेंगे सारा कामकाज करेंगे इर्रेशनल पे ना, रैशनल नंबर पे, ना कि इर्रेशनल पे, क्योंकि वही उन्हें ही हम पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं। अब हम देखते हैं कि हम किस तरह से रिकरिंग नंबर्स को पी बाई क्यू या फिर fraction के फॉर्म में लिख सकते हैं। तो क्वेश्चंस के साथ हम इस चीज़ को समझते जाएंगे। यहाँ पर हमें दिया है 0.57 और उसके ऊपर लगा हुआ है बार। तो डेसिमल के बाद जितने डिजिट्स के ऊपर बार लगा होता है, जैसे यहाँ पर 0.57 है, तो इसे हम लिखेंगे, इंटीजर का पार्ट तो यहाँ पर कोई है नहीं, इसे हम सिंपली लिखेंगे 57 और इसे हम डिवाइड करते हैं, इसे ठीक से लिख देता हूँ 57, और इसे हम डिवाइड करेंगे किससे, जितनी बार बार लगे हुए हैं जितनी डिजिट्स पे उतने 9 से। तो दो डिजिट के ऊपर बार है तो यहाँ पे हम डिवाइड करेंगे इसे 99 से। अब अगर ये सिंप्लीफाई हो रहे होंगे तो हम इन्हें सिंप्लीफाई करेंगे। ये बारह हो जाएगा तो तीन से कटना चाहिए, तीन से एक बार, तीन से नौ बार और ये तीन से तैंतीस बार। तो 19 by thirty three option number B हमारा आंसर हो जाएगा। तो सिंपली डेसिमल के बाद जितने डिजिट्स के ऊपर बार लगा होता है उतनी डिजिट्स को हम उतनी बार हम नीचे डिवीजन में 99 9 को लिखते जाते हैं। जैसे यहाँ पे दो बार था तो यहाँ पे हमने दो बार नाइन लिखा, 99। दूसरा, अगर साथ में इंटीजर की टर्म भी आने लगे तो फिर हम उसे किस तरह से डील करेंगे। जैसे यहाँ पर है 12.87 और 87 के ऊपर हमारा बार लगा हुआ है, इसे करने के अगेन दो तरीके हो जाएंगे, या तो आप इसे लिख लीजिए 12 प्लस 0.87 बार। अब जैसा हमने ऊपर देखा था उस तरह से आप 87 और नीचे 99 लिख दीजिए और 12 प्लस 87 अपॉन 99 आपका वहाँ पे आंसर हो जाएगा। वो हुआ एक तरीका, तो हम उस तरह से भी कर सकते हैं, लेकिन वो लेंदी सा हो जाता है क्योंकि यहाँ पे हमें आंसर जो है वो इम्प्रॉपर fraction के टर्म में दिया हुआ है। अगर मिक्स्ड fraction में पूछते तो मैं इस तरह से उसे कैलकुलेट करता। इसे मैं लिखता 12 होल 87 डिवाइडेड बाय 99। अगर मिक्स्ड fraction के टर्म में पूछते तो मैं इस तरह से करता, ये हमारा थ्री से डिवाइड भी हो जाएगा तो इसे आप सिंप्लीफाई भी कर सकते हैं इस टर्म को। लेकिन यहाँ पे मैं देख रहा हूँ कि जो आंसर है हमारा वो आपके इम्प्रॉपर fraction में, तो इस तरह से मैं दो बार, अब अगर मैं इसे इम्प्रॉपर में कन्वर्ट करूँ तो 99 से मल्टीप्लाई करके फिर मुझे ऐड करना पड़ेगा। तो इसकी बजाय इस क्वेश्चन में हम क्या करते हैं, 1287 इस पूरे नंबर को आप एज इट इज लिख दीजिए 1287। इसमें से हम माइनस करते हैं किन नंबर्स को, जिनके ऊपर बार ना हो। जैसे यहाँ पे डेसिमल वाला पार्ट तो पूरा बार में चला गया, लेकिन जो 12 वाला है ये बचा हुआ है, तो यहाँ पे आप 12 लिख दीजिए। डिवीजन में कितने डिजिट्स पे थे, दो डिजिट पे, तो नीचे दो बार नौ आ जाएगा। अब इसे हम सिंप्लीफाई कर लेते हैं, ये हो जाएगा one two seven five divided by ninety nine. अब ये सिंप्लीफाई हो रहा है क्या, ये ऊपर हो जाएगा पंद्रह और नीचे नाइन्टी नाइन, तो तीन से डिवाइड भी हम इसे कर देते हैं, तीन से चार बार, तीन से दो बार और पाँच बार, और नीचे रहेगा तीन से करने के बाद तैंतीस। अब ऊपर तीन से डिवाइड होगा क्या, ये नौ और दो ग्यारह, अब नहीं होगा, तो चार सौ पच्चीस बटे तैंतीस ये हमारा आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे दो चीज़ें आपको समझनी है। अगर आंसर यहाँ पे हमसे मिक्स fraction में पूछा जाता तो हम बारह को अलग कर देते जैसा हमने पहले किया था, और 87 अपॉन 99 उस तरह से लिखते। लेकिन चूंकि यहाँ पे हमसे इम्प्रॉपर fraction में पूछा गया है, इसलिए हम पूरे नंबर को एज इट इज़ लिखते हैं, माइनस करते हैं जितने जितने नंबर के ऊपर बार नहीं लगा हुआ है। तो वन टू एट सेवन पूरा नंबर माइनस ट्वेल्व और डिवीजन में 99, ये दो, दो बार नाइन क्यों आया, क्योंकि दो डिजिट पे बार लगा हुआ था। फिर इसे हमें सिंप्लीफाई कर देना होता है। Find fraction equivalent of 0.357 और बार कितने के ऊपर आपकी बार, आप देखेंगे केवल दो के ऊपर बार है, एक के ऊपर यहाँ पे नहीं है। तो जैसा हमने ऊपर किया था सेम चीज हम यहाँ पर भी करेंगे। पहले हम लिख लेते हैं इस नंबर को, इंटीजर वाला पार्ट तो कुछ है नहीं तो उससे हमें डील भी नहीं करना पड़ेगा। हम लिखेंगे थ्री फाइव सेवन, ये पूरा नंबर है यहाँ पे। माइनस क्या करेंगे उन नंबर्स को जो कि रिपीट नहीं हो रहे हैं। तो यहाँ पे थ्री जो है वो रिपीट नहीं हो रहा है, फाइव सेवन तो रिपीट होता जाएगा, तो माइनस करेंगे हम थ्री। अब डिवाइड में हम क्या लिखें, तो दो डिजिट पे तो बार लगा हुआ है, तो दो बार हम लिख, दो बार हम लिखेंगे नाइन।
जितने डिजिट के ऊपर बार नहीं लगा हुआ है उतने हम लिख देते हैं यहाँ पे ज़ीरो। और ये डिवीजन में कितनी बार नाइन कितनी बार ज़ीरो आएगा वो सिर्फ डेसिमल के इस तरफ वाली चीज़ों को हम देख के करते हैं। अब इसे अगर हम सिंप्लीफाई करें तो ये हो जाएगा 354 डिवाइडेड बाय 990। 3 से डिवाइड हो गया क्या ये? 9 3 12 हो जाएगा, तो 3 से हम इसे भी डिवाइड भी कर देते हैं, एक एक और यहाँ पे बचेगा 2, तो 8 डिवाइडेड बाय 3 से होने के बाद 330। अब ये 2 से डिवाइड हो जाएगा तो ये हमें देगा टू से फाइव टाइम्स और फिर नाइन टाइम्स, और ये हमें देगा एक छः पाँच, fifty nine upon one sixty five. Option number D यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा। इसे में एक और वेरिएशन देख लेते हैं जहां पे इंटीजर वाला पार्ट भी हमारा इन्वॉल्व हो गया। अब हम इसे किस तरह से करेंगे, तो सेम जैसा हमने ऊपर किया था वही चीज़ हम रिपीट करेंगे। पूरा नंबर हम लिखेंगे one eight seven six, minus करेंगे क्या क्या यहाँ पे रिपीट नहीं, क्या किस किस पे बार नहीं लगा हुआ है, मतलब बार के अलावा जितनी डिजिट लिखी होंगी सब हम ले लेंगे इंक्लूडिंग इंटीजर वाला पार्ट। तो 18 बचा हुआ है तो वन एट हम यहाँ पे लिख देंगे। अब हम डिवाइड करेंगे, कितने पे बार लगा हुआ है, दो पे, तो यहाँ पे दो बार नाइन और डेसिमल के ऊपर एक पर नहीं लगा हुआ है तो यहाँ पे एक ज़ीरो। अब इसे हम सिंप्लीफाई कर देते हैं। आंसर हमें मिक्स इम्प्रॉपर fraction में, अगर मिक्स fraction में होता तो अगेन एक को मैं अलग लिख देता और फिर बाकी पे काम कर देता, वो भी मैं अभी आपको करके बता देता हूँ। इसमें से हमें 18 को घटाना है तो यहाँ से हमें मिलेगा 8, यहाँ बचता 6 तो ये हो जाएगा 5 और यहाँ पे हो जाएगा 18, डिवीजन में रहेगा 990। यहाँ पे सिंप्लीफाई नहीं किया है तो यही वाला हमारा आंसर हो जाएगा। अगर सिंप्लीफाइड टर्म में होता तो हम इसे और ज़्यादा सिंप्लीफाई कर लेते, क्योंकि क्लियरली दिख रहा है दो से तो एटलीस्ट ये डिवाइड हो ही रहा है इस पॉइंट पे। दूसरी बात, अगर हमें इसे ऑप्शन जो है वो हमारे मिक्स fraction में होते तब हम कैसे करते, तो एक को हम लिख लेते सेपरेट, वन प्लस बचा हुआ क्या था हमारा एट सेवन सिक्स, तो हम लिखते एट सेवन सिक्स माइनस आठ डिवाइडेड बाय नाइन नाइन ज़ीरो। इसे जब आप सॉल्व करेंगे तो भी यही आंसर आने वाला है। तो जैसा भी आप ऑप्शन होगा हमारे क्वेश्चन में उसके हिसाब से हम अप्रोच करेंगे। चूंकि यहाँ पे मिक्स हमारे इम्प्रॉपर fraction थे इसलिए हमने पूरे नंबर को एक साथ ले लिया। अगर मिक्स fraction में पूछते तो फिर मैं इस तरह से करता। तो दोनों तरीके से आप कर, करके देख लीजिए एक बार, आंसर हमेशा सेम आता है।
तो ये हमने देखा था रिकरिंग से पी बाय क्यू के फॉर्म में हम किस तरह से कन्वर्ट कर सकते हैं। अब हम देखते हैं कि हम पी बाय क्यू मतलब fraction से रिकरिंग कैसे बनाएँगे। क्वेश्चन नंबर टेन, हमें कन्वर्ट करना है सेवनटीन बाय नाइन को रिकरिंग के फॉर्म में। तो रिकरिंग के फॉर्म में कन्वर्ट करने का तरीका ये है, यहाँ पे है नाइन एक डिजिट और यहाँ पे है वन सेवन दो डिजिट। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, वन जो है उसे लिख लेते हैं एज इट इज वन। फिर यहाँ पे आप, अभी मैं प्लस करके आपको दिखा देता हूँ, वो बन जाएगा हमारा इंटीजर वाला पार्ट। अभी जो सेवन बचा है इसे हम लिखेंगे सेवन और उसमें ऐड कर देंगे ये जो इंटीजर आपने यहाँ पे अलग से लिखा है, ठीक है। तो ये हो जाएगा वन पॉइंट, ये हो जाएगा एट और नौ हमारा एक बार है तो एट के ऊपर ही हमारा बार लग जाएगा। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा। एक और क्वेश्चन मैं आपको करके दिखाता हूँ। इस बार आ रहा है हमारा 99, तो इसे हमें कन्वर्ट करना है अगेन रिकरिंग में। तो यहाँ पे दो डिजिट है नाइन नाइन और यहाँ पे तीन डिजिट है फोर फाइव और सिक्स। तो सबसे पहले क्या करूँगा, जो तीसरी वाली एक्स्ट्रा डिजिट है उसे हम एज इट इज लिख देंगे फोर प्लस, या प्लस की जगह मैं डायरेक्ट डेसिमल लगा देता हूँ क्योंकि हमें पता है उसे अल्टीमेटली तो हमें डेसिमल फॉर्म में ही लिखना होता है। तो यहाँ पे हम लिख देंगे फोर पॉइंट। अब क्या करेंगे, बची हुई जो डिजिट है वो है फिफ्टी सिक्स, उसमें हम क्या ऐड करेंगे, जो आपने आगे इंटीजर वाला पार्ट लिखा है चार, और उसके ऊपर हम लगा देंगे बार को, तो ये हो जाएगा four point six zero bar. Option number A आपका यहाँ पे आंसर हो जाएगा। तो ये एक तेज तरीका है आपके पी बाय क्यू के फॉर्म को रिकरिंग फॉर्म में कन्वर्ट करने का। एक क्वेश्चन और है हमारे पास, ये भी हम कर लेते हैं। अब यहाँ पे चार डिजिट दे दिए और नीचे कितना है, दो डिजिट है, तो हम क्या करेंगे, दो अपने पास रख लेंगे और दो बची हुई दो को इंटीजर बना देंगे। तो ये हो जाएगा थर्टीन पॉइंट, बचा हुआ क्या है फोर्टीन, प्लस क्या करना पड़ेगा, ये जो आपने अलग से इंटीजर निकाला था थर्टीन। अब इसे हम देखें तो ये हो जाएगा थर्टीन पॉइंट ट्वेंटी सेवन, नीचे दो डिजिट थे तो यहाँ पे दो पे बार लगा देंगे, तो थर्टीन पॉइंट टू सेवन यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा। अब हम देखते हैं फाइव एट एट जीरो को हमें नाइन्टी नाइन से डिवाइड करना है, इसे भी हम करके देख लेते हैं। हमें पता है यहाँ पे नाइन नाइन है और यहाँ पे चार डिजिट है, तो हम एट जीरो को ले लेंगे और फाइव एट को हम बना देंगे अपना इंटीजर वाला पार्ट। तो इसे हम लिख देंगे फाइव एट, फिर डेसिमल एट्टी में हमें ऐड करना है ये जो हमने इंटीजर निकाला है फिफ्टी एट।
तो ये हमें देगा 58 पॉइंट, अब इसे अगर हम देखें तो ये देगा 138, 138। लेकिन यहाँ पे नीचे तो 99 है, मतलब दो डिजिट पे बार होना चाहिए, जबकि यहाँ पे तो तीन तीन डिजिट आ रही है। तो इससे किस तरह से करना होता है, यहाँ पे आप गलती मत करिएगा कि पूरे पे बार लगा दें या फिर सिर्फ 38 के ऊपर बार लगा दें, ऐसा नहीं होता। यहाँ पे है 138, 138, अब इसे न, इसके नीचे है 99। जब डेसिमल वाला पार्ट रहेगा वो तो इसी तरह दिखेगा ना, 138 डिवाइडेड बाय 99। तो इसे हमें अभी कन्वर्ट करना बचा हुआ है रिकरिंग के फॉर्म में। तो यहाँ पे दो डिजिट, ऊपर तीन डिजिट, तो यहाँ पर हम इसे लिखेंगे 1.38 बचेगा, उसमें 1 जोड़ेंगे तो वो हो जाएगा 39 बार। एक्स्ट्रा बच रहा है हमारा ये वाला 1, ये वाला 1 जो है वो हमारे पास एक्स्ट्रा बच रहा है, तो वो 1 किसके पास चला जाएगा, 58 के पास। तो जो हमारा आंसर हो जाएगा वो होगा 58 प्लस ये वाला एक्स्ट्रा जो कैरी जाएगा 1, 59, डेसिमल में 39 के ऊपर बार। ये अब हमारा आंसर हो जाएगा। तो करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर डी। तो ये एक अच्छा क्वेश्चन था कन्वर्ट करने में किस तरह से हम गलती कई बार कर देंगे। तो जब भी आपकी जो यहाँ पे ब्रैकेट के अंदर डेसिमल वाली डिजिट है वो नीचे दी गई डिजिट से ज़्यादा हो जाए, जैसे यहाँ पे 138 हो रहा था तो हमें इसे लिखना पड़ता 138 अपॉन 99। तो यहाँ पे दो डिजिट से ज़्यादा है ना, तो जो बची हुई डिजिट है उसे हम पहले कन्वर्ट कर लेंगे, तो वो हमें मिला 1.39 और हमें पता है यहाँ पे दो डिजिट है, 99 है, तो दो के ऊपर बार भी लगेगा, तो 1.39 बार। डेसिमल वाला पार्ट मुझे पूरा मिल गया, उसे मैंने लिख लिया लिख लिया यहाँ पे 39 बार। एक्स्ट्रा जो कैरी था 1 वो चला जाएगा हमारे इंटीजर के पास, तो 59.39 बार आपका आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट चीज हमें देखनी है addition and subtraction of recurring. ऊपर हमने देखा किस तरह से हम p बाई क्यू फॉर्म में चेंज कर सकते हैं और p बाई क्यू से रिकरिंग फॉर्म में चेंज कर सकते हैं। अब जो क्वेश्चन टाइप आते हैं और ये हमें एग्जाम में दिखते भी हैं, एडिशन या सब्ट्रैक्शन कराया जाता है हमसे रिकरिंग के नंबर्स का। तो जब भी रिकरिंग में एडिशन या सब्ट्रैक्शन होगा तो इसमें दो चीज़ें हमें देखनी पड़ती है। पहले आप क्वेश्चन को देखिए, जैसे यहाँ पे 2.56 के ऊपर बार और यहाँ पे 2.345 के 5 के ऊपर बार। यहाँ पे पहले वाले पार्ट में repeating digits कितनी है, एक, नॉन रिपीटिंग कितनी है, एक। दूसरे वाले पार्ट में repeating digits कितनी है, एक, और नॉन रिपीटिंग कितनी है, थ्री और फोर, मतलब दो। यहाँ पे दो नॉन रिपीटिंग है, यहाँ पे एक नॉन रिपीटिंग है। अब हम कैसे डिटरमाइन करते हैं कि हमारा जो आंसर आएगा ऐड या सब्ट्रैक्ट करने के बाद उसमें कितनी रिपीटिंग और कितनी नॉन रिपीटिंग होंगी। तो इसका भी एक रूल चलता है, वो मैं पहले लिख देता हूं यहाँ पे। अगर हमें निकालना हो कितनी नॉन रिपीटिंग है, तो यहाँ पे अगर मैं लिखूं नॉन रिपीटिंग, नॉन रिपीटिंग होगी, इसके आगे मैं लिख देता हूँ मैक्सिमम, मैक्स, और रिपीटिंग वाली कितनी होगी, इसके आगे मैं लिखूँगा एलसीएम। अब हम देखते हैं इसका क्या मतलब है। जब भी दो या दो से ज़्यादा कितनी भी वहाँ पे आपके नंबर्स हो सकते हैं, उसकी कोई लिमिट नहीं है। अगर हमें निकालना हो कि हमारे आंसर में नॉन रिपीटिंग डिजिट कितनी होगी, तो मैक्स का मतलब होता है जो नॉन रिपीटिंग डिजिट्स हैं उनमें मैक्सिमम कौन सी है। जैसे यहाँ पर दो नंबर हैं, तो अगर इन दो नंबर्स में देखूँ तो यहाँ पर एक हमारी है नॉन रिपीटिंग, ये पाँच, और यहाँ पे थ्री और फोर, दो है हमारी नॉन रिपीटिंग। तो इन दोनों में मैक्सिमम क्या है, वन और टू में से टू, मतलब इस वाला जो हमारा क्वेश्चन है इसके आंसर में नॉन रिपीटिंग डिजिट्स हमारी दो होनी चाहिए। तो अगर हम पहले ऑप्शन को देख लें तो यहाँ पे दो नॉन रिपीटिंग आ रही है, यहाँ पे एक है, यहाँ पे एक भी नहीं है और यहाँ पे एक है। तो सिंपली ए को हम यहाँ पे इस लॉजिक से टिक कर सकते हैं। फिर भी और हम इससे आगे समझते हैं। अब अगर हम बात करें रिपीटिंग की, तो रिपीटिंग के आगे मैंने लिखा है एलसीएम। इस एलसीएम का क्या मतलब, रिपीटिंग डिजिट जितनी भी है, जैसे यहाँ पे रिपीटिंग कितनी है एक, यहाँ पे रिपीटिंग कितनी है एक, तो वन और वन, इसका अगर मैं एलसीएम लूँ तो वो भी मुझे क्या मिलेगा वन। तो जो रिपीटिंग डिजिट होगी हमारे आंसर में वो भी एक ही होने वाली है। तो अगर पहले वाले को देखें तो यहाँ पे एक है, दूसरे वाले में दो है, तीसरे वाले में तीन है, चौथे वाले में दो है। तो हमारे आंसर में तो एक रिपीटिंग होनी चाहिए, तो वो भी ए वाले को सेटिस्फाई कर रही है। तो चाहे पहले लॉजिक से चाहे दूसरे लॉजिक से, कैसे भी आप कर लीजिए, ऑप्शन नंबर ए ही आपका आंसर आएगा। तो कई क्वेश्चन ऐसे आ सकते हैं एग्जाम्स में, पहले के एग्जाम्स में ऐसे क्वेश्चन दिखे हैं जहां पर सिंपली आप ये दो लॉजिक लगा के विदाउट सॉल्विंग आप ऑप्शंस का हेल्प लेके डिटरमाइन कर सकते हैं कि आपका आंसर क्या होने वाला है। तो ये दो चीज़ें इंपॉर्टेंट है हमारे आंसर में। अगेन ऐसा नहीं है कि सिर्फ दो में ही एप्लीकेबल हो, अगर दो से ज़्यादा नंबर होते तो भी ये चीज़ सेम लॉजिक हम लगा रहे होते, देखते कि सबसे ज़्यादा नॉन रिपीटिंग किस में आ रहा है उतने हम ले लेते और रिपीटिंग वालों का हम एलसीएम ले लेते। इस चीज़ को हम दूसरे एग्जाम्पल में करके देखते हैं, जैसे क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। अब यहाँ पे तीन डिजिट हमें दिए, तो यहाँ पे अगर मैं देखना चाहूँ, ऊपर वाला लॉजिक लगाऊं, तो यहाँ पे अगर मैं लिखूं non repeating N R, non repeating digit कितनी होने वाली है, तो मुझे पता है मैक्सिमम मुझे निकालना पड़ेगा। यहाँ पे ज़ीरो, यहाँ पे ज़ीरो, यहाँ पे ज़ीरो, तो नॉन रिपीटिंग डिजिट मेरे आंसर में ज़ीरो होने वाली है। अब अगर मैं रिपीटिंग डिजिट की बात करूँ, वो कितनी होने वाली है, यहाँ पे एक, यहाँ पे दो और यहाँ पे दो, तो एलसीएम लूंगा मैं।
वन, यहाँ से टू और यहाँ से टू। एलसीएम मुझे मिलेगा टू। मतलब मेरे आंसर में नॉन रिपीटिंग डिजिट ज़ीरो रहेंगी, एक भी नॉन रिपीटिंग नहीं रहने वाली है और रिपीटिंग वहाँ पे दो दिखेंगे। अब अगर हम ऑप्शन देखें तो यहाँ पे 5.7 एक ही रिपीटिंग है तो इसे हम कैंसिल कर सकते हैं। यहाँ पे दो रिपीटिंग है तो ये हो सकता है। सी वाले पे भी दो रिपीटिंग है, ये भी हो सकता है। डी वाला नहीं हो सकता क्योंकि यहाँ पे एक रिपीटिंग है। अब इस क्वेश्चन में प्रॉब्लम ये हो गई कि यहाँ पे ऑप्शन उन्होंने ऐसे दे दिए जहाँ पे ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है दो ऑप्शन में। तो ऐसे में अब हमें यहाँ पे सॉल्व करना पड़ता है। तो अब हम सीखते हैं कि इसे हम सॉल्व कैसे करेंगे। तो जब भी हमें इसे सॉल्व करना होगा तो इस नंबर्स को हम एक्सपांड करते हैं। यहाँ पे अगर हम देखें 1.3, 1.3 ये रिपीट होता जाएगा। अभी हम देखते हैं उसे हम कितना रिपीट कराएँ। फिर दूसरा वाला है 1.47, 1.47 ये रिपीट होगा। तीसरा है 2.89 ये भी रिपीट होगा। अब यहाँ पे नंबर ऑफ डिजिट हमें पहले समान करने, इक्वल कर लेनी होती है। तो यहाँ पे तीन एक बार आ रहा है तो इसके आगे तीन हम और लिख लेते हैं क्योंकि वो तो रिपीट होते जाना है। ये हुआ हमारा पहला पार्ट। यहाँ पे मैं एक डॉटेड लाइन बना देता हूँ। ये था हमारा पहला हिस्सा। अब इसके आगे हम क्या करते हैं, सेफ रहने के लिए कि जो हम आंसर निकालें वो सही आए, इन डिजिट्स को एक या दो बार और रिपीट ले लेते हैं। तो यहाँ पे चूंकि दो डिजिट का है तो इसे हमें दो बार लिखना ही पड़ेगा, तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं एट नाइन एट नाइन। यहाँ पे फोर सेवन रिपीट होगा, यहाँ पे थ्री रिपीट हो रहा है तो तीन को हम दो बार रिपीट कर लेते हैं। अब हम इसे ऐड करके, अब हमें इन्हें आपस में ऐड कर लेना होता है। ये एक्स्ट्रा डिजिट हम यहाँ पे क्यों ले रहे होते हैं? एक्स्ट्रा डिजिट हम यहाँ पे इसलिए लेते हैं क्योंकि यहाँ पे कैरी फॉरवर्ड हमें मिलता है। तो वो कैरी फॉरवर्ड की वजह से कई बार एक दो डिजिट में हमें अंतर अंतर देखने को मिल जाता है। और अगर आंसर हमारे बहुत क्लोज हो, जैसे यहाँ पे केवल डेसिमल के बाद अगर आप देखें इस वाले डिजिट पे केवल पॉइंट जीरो टू का यहाँ पे डिफरेंस आ रहा है, या कि, किसी किसी क्वेश्चन में point zero one, point zero zero one इस तरह के भी आपको डिफरेंस दिखेंगे, तो वहाँ पर कई बार हमसे छोटी सी एरर हो जाती है। तो सेफ रहने के लिए डिजिट्स को हम कम से कम एक या दो बार हम रिपीट करते हैं। दो से तीन बार आइडियल रहता है, लेकिन चूंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है इसलिए हम दो बार में भी काम कर सकते हैं। सेफ रहने के लिए हम यहाँ पे four seven three three eight nine और लिख सकते थे। इसे हम एक बार सॉल्व करके देखते हैं। ये हो जाएगा दस और नौ उन्नीस, एक ऊपर चला जाएगा कैरी, यहाँ पे था बारह और चार सोलह, छः कैरी चला जाएगा यहाँ पे एक, ये था दस और बीस तो ज़ीरो, कैरी चला जाएगा दो, ये हो जाएगा हमारा दस और सत्रह, दस और सात सत्रह, सात कैरी चला जाएगा यहाँ पे वन और दो और तीन पाँच।
डेसिमल यहाँ पे लगा हुआ था। अब अगर मैं इन डिजिट्स को और रिपीट करता, मतलब यहाँ पे अगर मैं eight nine four seven three three और लिखता तो ये जो सिक्सटी नाइन था ये सेवेंटी हो जाता, क्योंकि कैरी फॉरवर्ड मिलने लगता। इसलिए हम एक से दो बार चीज़ों को लिखते हैं ताकि आंसर कंफर्म्ड हमारा है। तो यहाँ से मुझे पता है सिक्स नाइन आ रहा है, अगर मैं और लिखता तो वो इसे सेवेंटी बना देते, तो सेवन ज़ीरो जो है वो हमारा रिपीट हो रहा है। अब अगर हम अपना लॉजिक देखें तो नॉन रिपीटिंग ज़ीरो आनी चाहिए, नॉन रिपीटिंग ज़ीरो ही है, रिपीटिंग हमारी दो होनी चाहिए, रिपीटिंग हमारी दो ही है यहाँ पे। तो five point seven zero option number B आपका यहाँ पे आंसर हो जाएगा। तो जब भी जिन क्वेश्चन में इस तरह से हमारा लॉजिक नहीं लग पाएगा, दो ऑप्शंस में जो है रिपीटिंग या नॉन रिपीटिंग डिजिट एक जैसी हमें दिख, दिखने लगेंगी, तब हमें उन्हें फिर अल्टीमेटली प्लस या माइनस करना ही पड़ता है। अब प्लस माइनस करने के लिए भी ये डिजिट्स को एक्स्ट्रा लिखना जरूरी है। क्यों जरूरी है वो भी मैंने आपको नीचे दिखाया। और एक क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। हमें सॉल्व करना है फोर पॉइंट थ्री टू, या इस पर बार लगा है five point five four, two point two four. अब ये इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। कई बार आप फ्लो फ्लो में आप इसे गलत कर बैठेंगे, आप सोचोगे बार लगा है मतलब रिपीट करा देना है, लेकिन मैंने आपको शुरुआत में ही बताया था कि इंटीजर वाले पार्ट में ये बार लगा हुआ है, डेसिमल वाले पार्ट में तो कहीं से कहीं तक बार लगा ही नहीं हुआ है, तो ये रिकरिंग डिजिट का एडिशन नहीं हो रहा है, ये तो सिंपल सा आपका सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन अब ये बन गया। तो इसे हम देख लेते हैं, इसे हम लिखते जाते हैं। ये होगा माइनस फोर, तो हम क्या करेंगे, जो इंटीजर वाले पार्ट है उन्हें एक साथ ले लेते हैं, डेसिमल वाले पार्ट को अलग से ऐड कर देंगे। ये हो जाएगा माइनस फोर, यहाँ से माइनस फाइव, यहाँ से माइनस टू। इंटीजर वाले पार्ट में बार लगा है तो वो सारे नेगेटिव के हैं। डेसिमल वाले पार्ट को हम यहाँ पे लिख लेते हैं zero point three two plus zero point five four plus zero point two four. अब इसे हम, हमें सिंप्लीफाई कर देना है। ये हो जाएगा पाँच चार नौ और दो ग्यारह, तो माइनस का इलेवन है यहाँ पे। अब यहाँ पे अगर मैं अपना डेसिमल वाला पार्ट देखूं तो दो, चार और चार आठ और दो दस, तो यहाँ पे ज़ीरो कैरी फॉरवर्ड जाएगा वन, तीन और पाँच आठ, आठ और दो दस और एक ग्यारह, तो यहाँ पे होगा वन, पॉइंट लगा हुआ था और एक आगे चला जाएगा। अब अगर हम इसे देखें तो ये होगा प्लस वाला जो वन है इंटीजर वाला पार्ट वो इसे दे देंगे, वो हो जाएगा माइनस टेन, यहाँ पे क्या होगा प्लस ज़ीरो पॉइंट वन, तो इसे जब हम सॉल्व करेंगे तो वो होगा minus of nine point nine. Option number D यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि बार कहाँ पे लगा हुआ है। अगर इन, अगर इंटीजर के ऊपर बार लगा है तो उसे हमें फिर नेगेटिव इंटीजर की तरह ट्रीट करना है, अगर Decimals के ऊपर बार लगा है तो फिर हमें उन्हें रिकरिंग नंबर्स की तरह ट्रीट करना है। प्लस प्लस माइनस का कंसेप्ट मैंने आपको सबसे पहले वाली स्लाइड सबसे ऊपर ही मैंने आपको समझा दिया था, तो उस चीज़ का भी यहाँ पे आपको साइन का ध्यान रखने, ध्यान रखते हुए चीज़ों को सॉल्व करना है।
क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, अब यहाँ पे हमें fraction की टर्म में वैल्यू दी है और डेसिमल की टर्म में हमें पूछा है, तो इसे कैसे करेंगे? तो हमें पता है नीचे नाइन है और यहाँ पे नाइन्टी नाइन है, तो क्यों ना हम इसे रिकरिंग फॉर्म में या डेसिमल फॉर्म में पहले कन्वर्ट कर लें, क्योंकि जब भी डिवीजन में नाइन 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 या फिर ट्रिपल नाइन इस तरह का होगा तो वो तो हमें कन्वर्ट करना अब आता है। तो इसे अगर हम देखें, पहला वाला fraction है ट्वेंटी थ्री अपॉन नाइन, नीचे एक डिजिट है ऊपर दो डिजिट है, तो यहाँ से मुझे क्या मिलेगा? टू पॉइंट। अब मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ, थ्री बचा है, थ्री में टू ऐड करेंगे फाइव, तो फाइव यहाँ पे और एक बार लग जाएगा फाइव के ऊपर, प्लस इस वाले पार्ट को देखूं तो नीचे दो हैं ऊपर तीन डिजिट है, एक रहेगा हमारा इंटीजर वाला पार्ट बन जाएगा। फोर्टी सेवन में मुझे इंटीजर ऐड करना है तो वो मुझे देगा फोर्टी एट, नाइन नाइन है तो दो के ऊपर बार लग जाएगा। तो क्विकली इस fraction को हमने कन्वर्ट कर लिया रिकरिंग के फॉर्म में। अब हम इसे सॉल्व कर लेंगे। तो अगर पहले हम अपना लॉजिक लगाने की बात करें तो रिकरिंग नॉन recurring digits कितनी होनी चाहिए यहाँ पे? नॉन रिकरिंग होनी चाहिए जीरो, क्योंकि कोई भी रिकर नहीं कर रहा है, तो नॉन रिकरिंग में जीरो। और रिकरिंग कितनी होनी चाहिए? एक और दो, तो एलसीएम कितना हो जाएगा? दो। तो दो रिकरिंग हमारे पास आना चाहिए। दो रिकरिंग कहाँ पर आ रहा है? ऑप्शन नंबर सी में। तो सिंपली सी हमारा ऑप्शन हो जाएगा। इसे आप सॉल्व भी करके देख सकते हैं, सॉल्व करके भी आपको बता देता हूँ। यहाँ पे हम लिख लेंगे टू पॉइंट फाइव, यहाँ पे हम लिखेंगे one point four eight, eight आ रहा है तो यहाँ पे हम फाइव को रिपीट करा देंगे। और क्या करेंगे, एक एक बार एटलीस्ट और ले लेते हैं, तो फोर एट और यहाँ पे फाइव और फाइव। अब हम इसे ऐड कर देंगे, ये हो जाएगा तेरह, कैरी जाएगा वन, दस, कैरी जाएगा यहाँ पे वन, ये चौदह हो जाएगा, कैरी जाएगा वन, फिर ये जीरो हो जाएगा, कैरी जाएगा यहाँ पे वन, ये बना देगा हमारा चार, और यहाँ पे लगा हुआ है डेसिमल। तो अगर मैं इसे और रिपीट करता, यहाँ पे और डिजिट लिखता तो जीरो थ्री की जगह जीरो फोर मिलता, तो जीरो फोर जीरो फोर इस तरह से रिपीट होता जाता, तो हमारा आंसर हो जाएगा four point zero four, zero four के ऊपर बार लगा रहेगा, वही हमारा यहाँ पर भी आंसर आ रहा है। तो इस तरह से स्मार्टली आपको डिसाइड करना है। ऊपर जो हमने रिकरिंग और नॉन रिकरिंग का रूल देखा था उसे भी आप साथ में लगाते जाइए, तो कई सारे क्वेश्चंस में तो आप डायरेक्ट बिना इस तरह से सॉल्व करे भी आंसर निकाल पाएंगे, अगर ऑप्शन उस तरह से दिए हुए हैं तो। नहीं तो फिर प्लस माइनस आपको करना पड़ेगा। क्वेश्चन नंबर एटीन, अब हमें ये सॉल्व करना है। अभी तक के ऊपर हमने देखा कि हमेशा हमें नीचे नाइन या फिर नाइन नाइन या फिर ट्रिपल नाइन इस तरह की चीज़ें दिख रही होती थी। अब यहाँ पे आ गया ग्यारह। अब हम क्या करें, क्या हम इसे ग्यारह से डिवाइड करके फिर वहाँ पे रिकरिंग निकालें फिर सॉल्व करें? वो एक तरीका हो सकता है, लेकिन वहाँ पे अननेसेसरी हमें इस चीज़ को डिवाइड करना पड़ेगा और हमारा टाइम जाएगा।
हमें पता है कि हमें इसे रिकरिंग फॉर्म में कन्वर्ट करना है और डिनोमिनेटर में मुझे क्या चाहिए होता है? Nine, double nine, triple nine, इस तरह से। और यहाँ पर तो दिया हुआ है ग्यारह, तो क्यों ना इस fraction को फोर्टी थ्री बाई इलेवन है, इसे मैं नाइन से मल्टीप्लाई कर दूँ ऊपर नीचे, तो नीचे मुझे मिल जाएगा नाइन्टी नाइन, और नाइन्टी नाइन को तो फिर मैं नाइन्टी नाइन का यूज़ करके फिर मैं इसे क्विकली कन्वर्ट कर सकता हूँ रिकरिंग में। तो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ वो मैं आपको बता देता हूँ। पहले अगर हम बात करें इस फोर्टी थ्री बाई इलेवन की, फोर्टी थ्री बाई इलेवन, इलेवन के लिए हम नहीं कर बता सकते उसे किस तरह से हम रिकर करेंगे, है ना। तो या तो हम इसे डिवाइड करें, पर मैं डिवाइड नहीं करना चाहता। मुझे दिख रहा है साफ साफ कि अगर ग्यारह है तो मैं उसे नाइन्टी नाइन भी बना सकता हूँ नाइन से मल्टीप्लाई करके। तो इसी को हम कन्वर्ट करेंगे, ऊपर और नीचे मल्टीप्लाई कर रहा हूँ मैं नाइन से, तो नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, सेवन दो ऊपर जाएगा, नाइन फोर ज़ा thirty six, thirty eight, thirty eight upon ninety nine, ये बन गया मेरा fraction. दूसरा वाला कितना दिया हुआ है मुझे, उसके नीचे तो नाइन है ही, तो उसमें मुझे कोई चेंज करने की जरूरत नहीं है, one forty seven upon nine. अब हम इसे सॉल्व कर लेते हैं। नाइन्टी नाइन है और यहाँ पे थ्री एट्टी सेवन तीन डिजिट है, तो इस इसका जो रिकरिंग बनेगा वो होगा थ्री पॉइंट एट सेवन में मैं थ्री को ऐड करूँगा तो नाइन्टी नाइन ज़ीरो और उसके ऊपर लग जाएगा बार, प्लस यहाँ पे फोर्टीन है और सेवन है, एक डिजिट हमें लेनी है, तो फोर्टीन हमारा बन जाएगा इंटीजर वाला पार्ट, और यहाँ पे क्या बचेगा डेसिमल के बाद सात और चौदह मतलब इक्कीस। अब यहाँ पे अगेन सेम चीज़ हो गई जो हमने ऊपर फाइव एट एट जीरो वाले क्वेश्चन में देखा था कि यहाँ पे जो डेसिमल वाला पार्ट है वो हो जा रहा है ट्वेंटी वन अपॉन नाइन। तो नीचे एक डिजिट है, ऊपर दो डिजिट है, तो सबसे पहले मुझे इस पार्ट को सिंप्लीफाई करना पड़ेगा, रिकरिंग के फॉर्म में इसे मुझे कन्वर्ट करना है, तो ये हो जाएगा टू पॉइंट थ्री और उसके ऊपर लग जाएगा बार, ठीक है। तो दो हमारा एक्स्ट्रा डिजिट आ रही है, वो मुझे किसे देनी पड़ेगी, अपने इंटीजर वाले पार्ट में। तो यहाँ पर फोर्टीन ना लिख के हम लिखेंगे फोर्टीन प्लस टू मतलब सिक्सटीन, और रिकरिंग वाला पार्ट डेसिमल पार्ट हमारा कितना रहेगा, थ्री के ऊपर बार। तो ये जो fraction था इसे हमने अब कन्वर्ट कर लिया अपने रिकरिंग में। अब हम इसे सॉल्व कर सकते हैं। पहले अगर मैं ऑप्शंस को देखूं तो दो दो बार लगे हुए हैं और एलसीएम भी हमारा दो आएगा, तो सॉल्व करना ही पड़ेगा, इसमें हम अपना लॉजिक नहीं लगा सकते। इसे हम सॉल्व कर लेते हैं। थ्री पॉइंट नाइन ज़ीरो एक बार और रिपीट करके लिख देते हैं नाइन ज़ीरो, और यहाँ पे sixteen point three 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 और थ्री, इसे अब हम ऐड कर देंगे। यहाँ पे आएगा थ्री, यहाँ पे बारह, एक कैरी जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा चार, यहाँ पे हो जाएगा अगेन बारह का दो, कैरी जाएगा यहाँ पे एक, ये हो जाएगा बीस, डेसिमल यहाँ पे लगा हुआ था। अगर मैं इसे और रिपीट करता डिजिट को तो यहाँ पे टू थ्री की जगह टू फोर टू फोर आता, मतलब रिपीट मेरी टू फोर वाली डिजिट होगी, तो आंसर मेरा हो जाएगा twenty point two four, option number A.
तो इस तरह के क्वेश्चंस भी आ सकते हैं। दूसरा, यही वो चीज़ है जहाँ पे एग्जामिनर आपको परेशान कर सकता है कि डिवीजन में nine, ninety nine, triple nine ना देके आपको इलेवन दे दे। और भी यहाँ पे पॉसिबिलिटी बनती है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ क्या क्या दे सकता है। देना नहीं चाहिए, चीज़ें कॉम्प्लेक्स हो जाती हैं, लेकिन फिर भी वो आपको दे सकते हैं, तो आपको पता होना चाहिए। तो हमने देखा, अगर मैं 99 को देखूँ, कलर चेंज करके लिख देता हूँ, अगर मैं 99 को देखूँ तो इसमें 9 के लिए तो मुझे पता है होता ही है, और एक इसमें 11 भी आ रहा है, तो अगर 11 होगा तो उसे 9 से मल्टीप्लाई करके मैं 99 बना देना चाहूँगा। अब अगर मैं ट्रिपल नाइन को देखूँ, ट्रिपल नाइन में क्या क्या आएगा, इसमें एक दिखता है 37 और इसमें एक दिखता है 27। ये दो चीज़ें हैं जो एक्स्ट्रा यहाँ पे हमें दिखती हैं। थ्री भी आएगा पर वो मैं अभी बता नहीं रहा हूँ, वो मैं सिंपली आपको ये बता रहा हूँ कि इनमें क्या क्या दिखेगा। इसको ट्रिपल नाइन को जब आप फैक्टराइज करेंगे तो उसमें आपको थर्टी सेवन दिखेगा, ट्वेंटी सेवन दिखेगा, ये एक्स्ट्रा नंबर्स हैं, डिजिट्स हैं जो हमें दिखेंगी। थ्री भी एक दिखेगा तो थ्री दिखेगा तो थ्री से हम मल्टीप्लाई कर देंगे। पर अगर जो मैं बताना चाह रहा हूँ, अगर आपको कभी इलेवन दिखे डिवीजन में, जैसे यहाँ पे दिखा है, कभी थर्टी सेवन दिखे या कभी ट्वेंटी सेवन दिखे, तो इन्हें आपको कन्वर्ट करना होगा। अगर ग्यारह है तो नाइन्टी नाइन में, अगर थर्टी सेवन ट्वेंटी सेवन है तो ट्रिपल नाइन में, तभी आप उस fraction को फिर इस तरह से डायरेक्टली रिकरिंग में कन्वर्ट कर पाएंगे। तो ये कुछ एक्स्ट्रा ट्रिकी चीज़ें हैं जो कि एग्जामिनर हमें कई बार दे सकते हैं परेशान करने के लिए, तो ये आपको पता होना चाहिए कि हम ट्रिपल नाइन के मल्टीपल्स को फिर देखेंगे। अगर क्वेश्चन आया रिकरिंग में कन्वर्ट करने का तो ऐसे ही नंबर मिलेंगे, कुछ तो भी नंबर आपको नहीं दिए जाएंगे। कोई भी नंबर जब दिया जाएगा, क्वेश्चन जब भी फ्रेम होता है तो किसी लॉजिक के ऊपर फ्रेम होता है, तो एग्जामिनर वही चीज़ टेस्ट कर रहा है कि आपको वो पार्ट, वो प्रॉपर्टी, वो चीज़ पता है कि नहीं। तो ये वो छोटी-छोटी चीज़ें हैं जहां पर वो आपको ट्रिक कर सकता है। अब हमें देखना है multiplication and division of recurring. तो ऊपर हमने एडिशन सब्ट्रैक्शन कन्वर्ट देख लिया, पी बाय क्यू से रिकरिंग का फॉर्म देख लिया, दोनों को हमने किस तरह से कन्वर्ट करते हैं वो सब देख लिया। अब अगर मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन की बात करें हम रिकरिंग की, तो यहाँ पे हमें जो भी नंबर दिया होगा उसे पी बाय क्यू के फॉर्म में या fraction के फॉर्म में कन्वर्ट करना होगा, उसी के बाद उसी के बाद हम मल्टीप्लाई या फिर डिवाइड कर सकते हैं। डायरेक्ट रिकरिंग वाले नंबर्स को मल्टीप्लाई डिवाइड नहीं कर सकते, उन्हें हमें पहले कन्वर्ट करना होता है fraction के फॉर्म में, फिर उसके ऊपर, फिर उसके बाद हमें जो भी अपना मल्टीप्लाई या डिवाइड जो भी हमें ऑपरेशन करना होगा वो हम करते हैं। तो यहाँ पे 1.3 बार इंटू 2.12 बार, इसे हमें मल्टीप्लाई करना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इन्हें fraction में कन्वर्ट करेंगे। थ्री के ऊपर यहाँ पे बार है तो इसका मतलब इसे हम अगर कन्वर्ट करें थर्टीन माइनस वन मतलब ट्वेल्व, नीचे कितना आना चाहिए नौ।
मल्टीप्लाई मुझे इसे करना है, 212 हो जाएगा, माइनस क्या करूँगा दो को, तो 210 डिवाइडेड बाय दो के ऊपर बार है तो 99। तो दोनों को हमने fraction में कन्वर्ट कर लिया। अब हम इसे सिंप्लीफाई कर लेते हैं। तो थ्री से अगर हम इसे देखें तो ये चार बार जाएगा, तीन से ये जाएगा सेवेंटी टाइम्स, ये हो जाएगा two eighty divided by ninety nine. Answer हमारा रिकरिंग में है तो इसे हम रिकरिंग में कन्वर्ट कर लेंगे। यहाँ पे दो डिजिट है, ऊपर तीन डिजिट है, तो टू हमारा कैरी फॉरवर्ड हमारा इंटीजर वाला पार्ट बन जाएगा, डेसिमल हो जाएगा eighty plus two eighty two, उसके ऊपर बार लग जाएगा, तो two point eight two bar. Option number B हमारा यहाँ पे आंसर हो जाएगा। तो ये आपको ध्यान रखना है कि अगर मल्टीप्लाई और डिवाइड करना हो रिकरिंग नंबर्स को तो आपको उन्हें पहले fraction में कन्वर्ट करना होता है। लास्ट क्वेश्चन, ये है थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन। अब ट्रिकी है, सिंपली यहाँ पे आपका कंसेप्ट टेस्ट हो रहा है। व्हेन 0.232323 और ये रिपीट होता जा रहा है, मतलब ये जो नंबर है हमारा रिकरिंग नंबर है, तो इसे मैं लिख देता हूँ 0.23 बार, ठीक है। ये हमें नंबर दिया हुआ है, इसे हमें मल्टीप्लाई, इसे हमने मल्टीप्लाई किया किसी नंबर से जिसे हमने एन से डिनोट किया है। इट गिव्स एन इंटीजर, मतलब 0.23 बार को एन से मल्टीप्लाई करने के बाद हमें एक इंटीजर मिलता है। तो हमें बताना है कि एन की वैल्यू क्या हो सकती है इन ऑप्शंस में से। अब इसमें एक लॉजिक चल रहा है, जो चीज़ हम ऊपर ऑलरेडी कई बार देख चुके हैं, पर चूंकि यहाँ पे हमें वर्ड के फॉर्म में शब्दों के तरह क्वेश्चन लिख के दिया है, इसलिए हम कई बार चीज़ों को समझ नहीं पाते। तो 0.23 बार, इसे अगर मैं p बाई क्यू के फॉर्म में कन्वर्ट करूं, क्योंकि मल्टीप्लाई की बात हो रही है, मल्टीप्लाई करना है तो रिकरिंग में तो हम नहीं करेंगे, उसे हमें p बाई क्यू के फॉर्म में चेंज करना पड़ेगा। इसे अगर हम p बाई क्यू के फॉर्म में चेंज करें तो ये होगा 23 डिवाइडेड बाय 99। अब इसमें हमने n को मल्टीप्लाई किया और हमें मिल क्या रहा है उसकी वजह से, हमें मिल रहा है एक इंटीजर I N T. अब आप मुझे बताइए कि ऐसा कैसे हो सकता है या ऐसा कब हो सकता है कि किसी fraction को आप किसी नंबर से मल्टीप्लाई करें और आपको इंटीजर मिले। तो ये तभी हो सकता है कि जब fraction का डिनोमिनेटर जो है वो इस नंबर को पूरी तरह से डिवाइड करता हो। मतलब ये जो हमारा नंबर है वो मल्टीपल होना चाहिए हमारे 99 या फिर यहाँ पे जो भी आपका डिनोमिनेटर में नंबर दिया हो वो। तो अगर आपका नंबर इसका फैक्टर है डिवीजन में जो आ रहा है, तभी आपको नंबर एक इंटीजर देगा। बस यही कंसेप्ट आपका टेस्ट हुआ था। तो यहाँ पे हमें देखना है कि 99 के मल्टीपल्स कहाँ पर आ रहे हैं। तो 99 का पहला मल्टीपल होता है 99, वो यहाँ पे नहीं दिख रहा है। दूसरा मल्टीपल होगा हमारा, इसको 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 198, 198 दिख रहा है क्या आपको? नहीं, जबकि क्लोज ऑप्शन 199 दिया है तो वो भी नहीं है। नेक्स्ट हमें तीसरा मल्टीपल जाना है, तो इसमें अगर हम 100 ऐड करें तो टू नाइन्टी, अ, टू नाइन्टी एट हो जाएगा, एक माइनस करें तो 297 हो जाएगा। 297 दिख रहा है क्या? हाँ, ऑप्शन नंबर सी हमको दिख रहा है और वही आपका ऑप्शन आंसर हो जाएगा। बाकी के ऑप्शन आप देखेंगे सेटिस्फाई यहाँ पे नहीं कर रहे हैं। तो ये चीज़ तो हम ऑलरेडी ऊपर देख चुके हैं, चीज़ों को fraction में कन्वर्ट करना। बस जो चीज़ टेस्ट हुई वो ये था कि अगर कभी भी इसमें मल्टीप्लाई करना हो तो ये जो नंबर होगा वो हमारे डिनोमिनेटर का मल्टीपल होना चाहिए। तो इतना आज हमने अपने रिकरिंग में देखा। ये मोर देन सफिशिएंट है आपकी टीयर वन एग्जाम के लिए, इससे ऊपर ज़्यादा लेवल नहीं आना चाहिए। जितनी चीज़ें हमने देखी हैं रिकरिंग से रिलेटेड, जितनी आ चुकी हैं या आ सकती हैं वो सब हमने देखा। किस किस जगह पे वो लेवल अप ऊपर कर सकता है, जैसे थर्टी सेवन, ट्वेंटी सेवन, वहाँ पे वो थोड़ा सा आपको ट्रिक कर सकता है, वो चीज़ आपको थोड़ा ध्यान रखनी है। मल्टीप्लिकेशन डिवीजन तो ईजी है, ज़्यादा प्रॉब्लम है नहीं। जहाँ पर ऐड सब्ट्रैक्ट करना है वो एक चैलेंज है, प्लस जो हमने सबसे ऊपर देखा था ये वाला पार्ट कि नेगेटिव नंबर जब है तो उसका डेसिमल पार्ट हमें नेगेटिव नहीं रखना है, उसे हमें पॉजिटिव में कन्वर्ट करना होता है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको पता होनी चाहिए, प्लस ये वाले नोटेशन कि जब ऊपर बार लगा हुआ है तो उसे हम किस तरह से लिखते हैं। ये कुछ बेसिक चीज़ें हैं जो आपको बहुत अच्छे से पता होनी चाहिए। लोग इसमें बहुत गलती करते हैं क्योंकि वो इसे मिस कर जाते हैं। तो रिकरिंग की क्लास आज हमारी इतनी थी, इतना मोर देन सफिशिएंट है। तो आज की क्लास को हम करते हैं खत्म, मिलते हैं अगली क्लास में।